आज एक बड़ी खबर आई, दिल्ली के सामाजिक कल्याण मंत्री rajendra pal gautam ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। rajendra pal gautam सामाजिक कल्याण मंत्री थे और उनको लेकर एक विवाद बीजेपी की तरफ से खड़ा किया गया था, जिसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। मामला क्या है वो मैं समझा दूं, फिर आगे की बात हम करेंगे। rajendra pal gautam ने 5 अक्टूबर को अशोक विजयदशमी के मौके पर दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया था, जहां 10,000 लोगों ने बौद्ध धर्म दीक्षा ली थी और उस कार्यक्रम में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने बौद्ध धर्म अपनाते हुए जिन 22 प्रतिज्ञाओं को लिया था, उन 22 प्रतिज्ञाओं को दोहराया था। rajendra pal gautam बुद्धिस्ट हैं और उन्होंने अपने लोगों के साथ उसी प्रतिज्ञा को दोहराया जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने ली थी। इसी के बाद बीजेपी की ओर से विवाद खड़ा किया गया और कहा गया कि rajendra pal gautam ने हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया है और वो हिंदू विरोधी हैं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिज्ञाएं कहती हैं कि वो गौरी गणपति गणेश की पूजा नहीं करेंगे, वो ब्रह्मा विष्णु महेश को देवी देवता नहीं मानेंगे। ऐसी वो 22 प्रतिज्ञाएं हैं। लेकिन इसके आधार पर बीजेपी ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। सोशल मीडिया पर तमाम बीजेपी के नेताओं ने उन वीडियो क्लिप्स को शेयर किया जिसमें rajendra pal gautam ये प्रतिज्ञाएं दोहरा रहे थे। बीजेपी ने कहा कि हिंदू देवी देवताओं का अपमान हुआ है और खासकर arvind kejriwal, उनके मंत्री और आम आदमी पार्टी हिंदू विरोधी है। इसी को लेकर विवाद खड़ा किया गया था, जिसके बाद rajendra pal gautam के सरकारी आवास पर दिल्ली में आ, कुछ हिंदू कार्यकर्ताओं ने, भगवाधारियों ने, बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन भी किया और उनके खिलाफ नारेबाजी भी की। इसको लेकर ये कहा गया कि उनसे इस्तीफा लेना चाहिए, जिसके बाद आज rajendra pal gautam ने अपना इस्तीफा दे दिया। उन्होंने इस्तीफा दिया और उसके साथ ही जो है ट्विटर पर कुछ बातें लिखी हैं और उसके इस इस्तीफे के क्या सियासी मायने हैं, आम आदमी पार्टी और kejriwal भी कैसे इस इस्तीफे से कटघरे में खड़े हो गए हैं, उस पर हम बात करेंगे। rajendra pal gautam ने आज ट्विटर पर लिखा, आज महर्षि वाल्मीकि जी का प्रकटोत्सव दिवस है एवं दूसरी ओर मान्यवर कांशीराम साहिब की पुण्यतिथि भी है। ऐसे संयोग में आज मैं कई बंधनों से मुक्त हुआ और आज मेरा नया जन्म हुआ है। अब मैं और अधिक मजबूती से समाज पर होने वाले अत्याचारों व अधिकारों की लड़ाई को बिना किसी बंधन के जारी रखूंगा। ये उन्होंने कहा है वो कि आज मेरा नया जन्म हुआ है, मैं मुक्त हो गया हूं और उन्होंने इस्तीफा दे दिया अपने मंत्री पद से। अब यहाँ जो बीजेपी मांग कर रही थी, arvind kejriwal बीजेपी के सामने झुक गए और आम आदमी पार्टी की तरफ से मेरे सूत्रों ने, विश्वसनीय सूत्रों ने मुझे ये बताया है कि आम आदमी पार्टी की जो सुप्रीम लीडरशिप है, arvind kejriwal और उनकी टीम, उन्होंने ही इस तरह से दबाव डाला rajendra pal gautam पर और आखिरकार उन्होंने इस्तीफा दे दिया, क्योंकि ये विवाद तो 5 अक्टूबर के बाद से ही चल रहा था, लेकिन rajendra pal gautam ने तब इस्तीफा नहीं दिया था। लेकिन अब गुजरात इलेक्शन से जोड़कर उसे बीजेपी ने प्रचारित किया। गुजरात में कई ऐसे पोस्टर्स लगाए गए जिसमें arvind kejriwal और उनके मंत्री को हिंदू विरोधी बताया गया। तो arvind kejriwal को शायद ये डर था कि गुजरात इलेक्शन में इसका नुकसान हो जाएगा, इसीलिए कहीं ना कहीं वो दबाव की राजनीति खेली गई और आखिरकार rajendra pal gautam ने इस्तीफा दे दिया। हालांकि उन्होंने इस्तीफे में ये बात लिखी है कि वो arvind kejriwal का बहुत सम्मान करते हैं, उन्होंने हमेशा उनकी कहें कि समर्थन किया है, लेकिन ये उनका व्यक्तिगत मामला था। वो एक बुद्धिस्ट होने के नाते, एक बहुजन समाज के व्यक्ति होने के नाते वो इस कार्यक्रम में गए थे, जहां उन्होंने बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की बाईस प्रतिज्ञाओं को दोहराया और इसी को लेकर बीजेपी ने बेवजह विवाद खड़ा किया, जिससे आम आदमी पार्टी की छवि को नुकसान पहुंच रहा है। arvind kejriwal के खिलाफ कैंपेन चलाया जा रहा है और इसी बात से वो आहत हैं। rajendra pal gautam ने लिखा है कि इसी बात से आहत होकर मैं इस्तीफा दे रहा हूं। ये बात उन्होंने अपने इस्तीफे में लिखी है। लेकिन यहां सवाल खड़ा होता है कि क्या बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की तस्वीर को सरकारी दफ्तरों में लगाने वाली आम आदमी पार्टी और उसके लीडर arvind kejriwal, जो पंजाब में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर और भगत सिंह की तस्वीर दिखाकर सरकार बना चुके हैं, अब क्या वो दलित प्रतीकों और दलितों के सबसे बड़े मसीहा बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की ही बात को दोहराने पर अपने एक मंत्री के साथ नहीं खड़े हो सकते? ये सवाल जरूर खड़ा हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे arvind kejriwal आम आदमी पार्टी का जो कहें कि एक छलावा दलित हितैषी का दिखने का होता है, वो भी बेनकाब हो गया है। और उसी को लेकर ये सामने आया है कि कैसे बीजेपी ने जो दबाव बनाया उसके सामने arvind kejriwal झुक गए और कहीं ना कहीं अपने मंत्री के साथ खड़े नहीं हुए। ये इसका सीधा सीधा मतलब आ रहा है। इस बारे में दिलीप मंडल साहब वरिष्ठ पत्रकार हैं, उन्होंने लिखा है, kejriwal के मंत्री गौतम ने इस्तीफा दिया, बीजेपी का दबाव झेल नहीं पाए arvind kejriwal, अपने लोगों को बचाना मोदी से सीखना चाहिए। kejriwal ने बता दिया कि मनीष सिसोदिया की कुर्बानी लेने में भी वे नहीं हिचकिचाएंगे। ये kejriwal के ढलान की शुरुआत है, बीजेपी के मनीष पर हमले का इंतजार करें। तो वरिष्ठ पत्रकार दिलीप से मंडल कह रहे हैं कि कल को अगर बीजेपी arvind kejriwal के जो अन्य साथी हैं, मनीष सिसोदिया या दूसरे जो नेता हैं, उनके खिलाफ भी इस तरह का अगर कैंपेन करती है तो क्या arvind kejriwal उनकी भी बलि ले लेंगे, उनके सामने फिर से झुक जाएंगे? क्योंकि नेता अगर अपनी छवि पर यह बात मान ले कि वो बैकफुट पर जा सकता है, वो झुक जाता है, अगर विवाद बढ़ेगा तो झुक जाएगा, तो फिर बार बार इस तरह के विवाद खड़े किए जा सकते हैं। और मनीष सिसोदिया और तमाम लोगों पर छापेमारी हो रही है, वहां पर बीजेपी पर वो आरोप लगाते हैं कि उन्हें परेशान किया जा रहा है, तो कल को क्या उनकी भी बलि दे दी जाएगी, उनसे भी इस्तीफा ले लिया जाएगा बीजेपी के दबाव में, या फिर एक दलित बैकग्राउंड से आने वाले सामाजिक कल्याण मंत्री rajendra pal gautam को एक कहें कि निशाना बना दिया गया और उनकी बलि देकर इस विवाद को खत्म करने की कोशिश की गई, क्योंकि arvind kejriwal बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का एक बड़ा अपने आप को अनुयायी बताते हैं, कहते हैं कि वो उनसे बहुत कुछ सीखते हैं, उनकी तस्वीरों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की ही लिखी हुई बातों को, कही हुई बातों को दोहराने पर वो अपने मंत्री के साथ खड़े नहीं हुए। तो इस पूरे विवाद ने arvind kejriwal की छवि को भी धूमिल किया है। आम आदमी पार्टी से दलित समाज का भरोसा जरूर उठेगा।
उसका भी तो असर चुनाव पर दिख सकता है। गुजरात चुनाव से जोड़कर Arvind kejriwal और उनकी पार्टी ने सियासी गुणा भाग करते हुए rajendra pal gautam का साथ नहीं दिया, ये बात उभर कर सामने आ चुकी है। इसके अलावा बीजेपी का भी दलित विरोधी चेहरा एक बार फिर से सामने आया है, क्योंकि जो बीजेपी और जो भाजपा संघ के लोग ये कहते हैं कि वो दलितों के फायदे के लिए काम करते हैं, वो कैसे एक दलित बैकग्राउंड के मंत्री के खिलाफ दुष्प्रचार करते हैं, उसके घर की चौखट के बाहर खड़े होकर नारेबाजी करते हैं, धमकी भरी बातें बोलते हैं, उसके परिवार को धमकी देते हैं, कॉल करके परेशान करते हैं और फिर उनके उनको हिंदू विरोधी घोषित करते हुए राजनीतिक कहें कि उनको घेर कर उनका शिकार करने की कोशिश होती है। तो ये दिखाता है कि कैसे बीजेपी बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर सिर्फ दिखावा करती है और उनके बाबा साहेब के जो असली अनुयायी हैं, जो उनके बच्चे हैं, जो उनकी मानस संतानें हैं, उनके खिलाफ कैंपेन करती है, उनको नुकसान पहुंचाती है। ये भी साफ हो गया है। तो इस घटना ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि कैसे जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो दलित चेहरों का, दलित नेताओं का, दलित प्रतीकों का, दलित बहुजन नायक नायिकाओं का राजनीतिक इस्तेमाल तो करती है, उनका सत्ता पाने के लिए इस्तेमाल तो करती है, लेकिन जब उन लोगों के साथ खड़ा होने की बात आती है तो वो पीछे हट जाते हैं, वो उनके साथ खड़े नहीं होते। Arvind kejriwal ने एक रीढ़हीन नेता के तौर पर अपने आप को पेश किया है, वो अपने मंत्री के साथ खड़े नहीं हो पाए। आप देखें बीजेपी के लोग बिल्किस बानो के अपराधियों के साथ खड़े हुए हैं, वो उन लोगों के साथ खड़े हुए हैं जो कि एक कहीं जिनको सजा हो चुकी है, लेकिन बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की लिखी हुई बातें जो कि भारत में अभी तक गैरकानूनी घोषित नहीं हुई हैं, वो तो सबके सामने हैं। भारत सरकार ने ही बाबा साहेब की राइटिंग एंड स्पीचेस वॉल्यूम 17 में उन 22 प्रतिज्ञाओं को सरकारी तौर पर छापा है, सरकार छाप रही है, लोगों तक पहुंचा रही है। जो दीक्षा भूमि पर जो बना हुआ है वहां पर एक शिलालेख पर ये बातें लिखी हुई हैं, तो ये सरकारी तौर पर उसका प्रचार हो रहा है। तो सरकार की ही बातों को, छापी हुई बातों को, बाबा साहेब की बातों को कहना क्या अपराध है, उस पर कैसे कार्रवाई की जा सकती है, कैसे उन्हें शिकार बनाया जा सकता है, ये सवाल खड़ा होता है। Arvind kejriwal पर गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन हमें अपने ऐसे नेता के सामने खड़ा साथ खड़ा होना चाहिए, उनके साथ देना चाहिए जिन्होंने अपने समाज के हक के लिए, अपने बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर, फुले शाहू के जो मिशन है उसके लिए अपने मंत्री पद को भी कुर्बान कर दिया। वरना वो माफी मांग के भी उसको अपने आप को अलग कर सकते थे, अपना पद बचा सकते थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा देना बेहतर समझा और वो उस तरह से झुके नहीं। तो इस बात की भी तारीफ की जानी चाहिए कि rajendra pal gautam ने अपने समाज के लिए, अपने लोगों के लिए, उनकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए, बाबा साहेब के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए मंत्री पद ठुकरा दिया है, उससे त्यागपत्र दे दिया। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे नेताओं का हौसला हम भी बढ़ाएं, क्योंकि अगर को ऐसा होगा कि ऐसे लोग जो बाबा साहेब की बात करेंगे, अगर उनके साथ इस तरह से काम होता रहेगा तो फिर बाकी के जो लोग हैं वो डर के मारे तो बोलेंगे नहीं। लेकिन मंत्री पद पर रहते हुए कोई व्यक्ति अगर मिशन जय भीम जैसा संगठन चलाए, दस हजार लोगों को दीक्षा दिलाने का कार्यक्रम करे और मिशन जय भीम का कैंपेन देश भर में चलाए, तो उस, उसको शिकार बनाया जाएगा, ये तो आशंका पहले से ही थी, लेकिन उनके साहस की तो तारीफ की जानी चाहिए कि वो ये सब कर रहे हैं मंत्री पद पर रहते हुए। लेकिन अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और गुजरात चुनाव में भी क्या इसका असर होगा और क्या दलितों का भरोसा आम आदमी पार्टी पर रहेगा, ये सवाल भी खड़ा होता है। इस पूरे विवाद पर आप लोग क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? दलितों को कैसे राजनीतिक इस्तेमाल किया जाता है और फिर उनकी राजनीतिक रंजिश में शिकार बनाकर उनको रास्ते से हटा दिया जाता है, कैसे ये जो चालाकी है हम लोगों का नुकसान कर रही है, उस पर आप अपनी राय लिखें। rajendra pal gautam के समर्थन में भी आपको पोस्ट और ट्वीट करने चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट ये तो रहे कि समाज उनके साथ खड़ा हुआ है। वो अपने कहें कि बलात्कारियों के साथ खड़े हो जाते हैं तो हम अपने पीड़ित व्यक्ति के साथ तो खड़े हो ही सकते हैं। इस वीडियो को आप अन्य लोगों के साथ भी शेयर करें और आपसे अपील है कि हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। rajendra pal gautam के साथ अभी खड़े होने का ये समय है। बहुत बहुत शुक्रिया। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी।